आप देख रहे हैं वोईस टीवी खबर सबसे तेज नमस्कार मैं हूँ आपके साथ पोहिनी सिकरवार और आप देख रहे हैं वोईस टीवी खबर सबसे तेज अलहास ख्वाजा सूफी सेयर अनवार हुसेन शाह साहब का तीसरा सालाना उर्स मुबारक दरगा अनवारुल ओलिया मुर्शिद नगर आकलाबाद हसनपुर फिरोजबाद में बड़ी धूम धाम से साथ जन्वरी से दस जन्वरी तक मनाया जा रहा है जिसमें हिंदुस्तान के कोने कोने से हजारों मुरी देन वशेहर वासी शिर्कत करेंगे मेरा नाम सद्दाम हुसैन सज्जादा नशीन दरगाए अनवारी अबरारी जमाली ये जो प्रेस कॉन्फरेंस आज रखने का मकसद है वो अलहाज खौजा सूफिसियत अनवार हुसैन शासाब रहमतुल्ला आले के चोहते और से मुबारक के मौके पर रखी गई है जिसमें शहर फ्रोजाबाद और बाहर से हजारों की तादाद में मौरीदीन शिरकत करते हैं और ये अर्स जो साथ जनवरी से शुरू होने जा रहा है इसमें पहले दिन सरकारी चादर पेश होगी बाद नमाज एशा मौशारा होगा आठ तारीख की सुबा आम चादर पोशी रात में महफले समा होगी जो तमाम रात होगी नौ तारीख को सुबा दस बजे या साड़े दस बजे कुल शरीफी रसम अदा की जाएगी उसके बाद लंगर होगा रात में फिर महफले समा होगी दस तारीख को मुहमदी मजजिस से साट फटा रोड होते हुए संदल का जलूस जिकर धहमाली वकलन दरी के साथ दरगाए अन्वारिया पे संदल को पेश किया जाएगा उसके बाद मुलक में अमन औ चैन की सुकून की दूआ की जाएगी उसके बाद लंगर याम जो भंडारा है वो आम तक्सीम किया जाएगा उसके बाद महमान रुखसत हो जाएगे आपकी प्रेस के माद्यम से मैं सारे परशासने का दिकारी नगर नगम का दिकारी विद्द विभाक को मैं बताना चाहता हूँ कि उसके मौके पर मुरीदीन जाहिरीन को परशानी ना हो इसके खास इंतजामात किये जाएगे खास तोर से पुलिस परशासन से मेरा अनुरूद है क्योंकि वो इलाका थोड़ा सा नाटे का है इसलिए मैं यह अनुरूद करना चाहता हूँ कि उस अलाके में थोड़ी चाक चौबंदी होनी चाहिए ताकि आने वाले मौरीदीन और जाहिरीन को परशानी ना हो